का कहर जारी है बहुत जादा करोना बढ़ गया है और उसी के मद्दे नजर पिछले हफ़ते हम लोगों ने एक हफ़ छे दिन का लॉक्डॉन लगाया था जो कि कल सुबह पांच बजे खतम हो रहा है जिस तरह से तेजी से केसे बढ़ रहे हैं दिल्ली के अंदर उसको देखते वे लॉक्डाउन लगाना बहुत जरूरी हो गया था ये एक तरह से आखरी हथियार है कोरोना के से डील करने के लिए लेकिन जिस तरह से केस्स बढ़ रहे थे ये आखरी हथियार इस्तेमाल करना ज़रूरी हो गया था लेकिन अभी भी कोरोना का कहर जारी है और कोरोना कम नहीं हो रहा तो इसलिए उसके मद्दे नजर कई लोगों के भी जनता के बीच में भी जब हम लोगों ने बात करने की कोशिश की सबका मत यही है कि लॉक्डाउन को भी और बढ़ाना चाहिए तो लॉक्डाउन को दिल्ली के अंदर एक हफते के लिए और बढ़ाया जा रहा है अगले सोमवार को सुबह पांच पजे तक के लिए इस दौरान हमने देखा लॉक्डाउन के दौरान की संक्रमन दर पॉजिटिविटी रेट जिसको कहते हैं ये लगबग 36-37% तक पहुँच गई आज तक इतनी संक्रमन दर हमने दिल्ली में तो नहीं देखी बाकी दुनिया भर में हो सकता हुई हो कहीं पे लेकिन 36-37% तक संक्रमन दर पहुँच गई है पिछले एक दो दिन से थोड़ी सी कम हुई है आज 30 के नीचे आई है 29 पॉइंट कुछ आई है मैं यह नहीं कहरा कि करोना खतम होने की दिशा में जा रहा है लेकिन यह अभी तत्थे हैं अभी और कुछ दिन देखना पड़ेगा हो सकता है बढ़ जाए हो सकता है कम हो लेकिन हम भगवान से प्राथना करते हैं कि करोना से हम लोगों को मुक्ती मिले पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं कि दिल्ली में oxygen की काफी ज्यादा समस्या हो रही है दिल्ली में oxygen की काफी कमी महसूस हो रही है हमने हाँ दिल्ली की इस वक्त जरूरत 700 टन की है और हमें केंद्र सरकार से 480 टन एलोट हुई है कल 10 टन और अलॉट किया केंदर सरकार ने 490 टन अब दिल्ली को अलॉट हुई है लेकिन ये पूरी अलॉट्मेंट भी अभी दिल्ली में नहीं आ रही है इसका भी काफी कम एक तरह से कल 330-335 तक ही दिल्ली पहुँची है तो 700 टन की जरूरत है इतने करोना की महमारी में उसके मुकाबले में 330-335 ही पहुँच रही है ये जो ऑक्सीजन की कमी है दिल्ली के अंदर ऑक्सीजन पहुँच नहीं रही है जगे जगे से जो ऑक्सीजन आनी है ये एक बहुत बड़ा कारण है जो oxygen की कमी जगे जगे अस्पतालों में महसूस हो रही है लेकिन हमारे officers, हमारे सभी मंत्रीगन, हमेरे सभी लोग रात रात भर पिछले कुछ दिनों में जब से oxygen की कमी हुई है एक एक अस्पताल जहां-जहां कमी है वहाँ supplier से, manufacturer से, truck driver से जो लेकि आ रहा है उससे phone करकर के कोशिश कर रहे हैं कि समय पे अस्पताल में पहुँचे मैं ये नहीं कहूंगा कि सारी कोशिशें कामयाब रही कई जगे fail भी हुए हम लोग और कई जगे हम समय पे oxygen पहुँचाने में हमारी team कामयाब भी हुई तो सबसे पहले तो मैं उनको जो रात रात भर काम करके और अस्पतालों तक oxygen पहुँचाने की जो लोग भी कोशिश कर रहे हैं उन सब का मैं धन्यवाद करना चाहता हूं कि इतने मुश्किल समय में इतनी मेहनत कर रहे हैं क्योंकि oxygen इतनी इस वक्त कीमती है इतनी कम है तो उसका management करना बहुत ज़रूरी है तो उसको management करने के लिए भी अब कल से ठोस कदम उठाना चालो किया हमने एक वो portal टाइप बनाया है और order जारी कर दिये गए हैं जिसमें हर दो-दो घंटे में precious manufacturer से लेके और अस्पाल अन्ड यूजर तक हर एक को दो-दो घंटे के अंदर अपनी oxygen की position बतानी पड़ेगी कि manufacturer को बताना पड़ेगा कि पिछले दो घंटे के अंदर कितने truck उसके निकले सप्लायर को बताना पड़ेगा कि कितने ट्रक उसके दिल्ली के अंदर दिल्ली की तरफ जा रहे हैं, अस्पतालों को बताना पड़ेगा कि पिछले दो घंटे में कितनी इस्तेमाल हो गई, कितनी घंटे की और बचे गई हैं, ये सारी चीज़ें ताकि दिल्ली सरकार को पता रहे कि कहां कमी आने वाली है तो इसके अलावा केंदर सरकार से काफी सहयोग मिल रहा है कल भी पूरा दिन केंदर सरकार के अलग-अलग मंत्रालें के साथ हमारे आफिसर्ज की टीम बैठी रही और दोनों टीमें केंदर सरकार और दिल्ली सरकार अच्छे से मिल के काम कर रही ह और कोशिश की जा रही है कि जो भी सप्लाइज आने में दिक्कत हो रही है उन दिक्कतों को दूर किया जा सके और मैं समझता हूं कि आने वाले कुछ दिनों के अंदर ये बहुत जादा अफरात अफरी का जो आलम है ये ठीक हो जाना चाहिए कल मैंने हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि जहां से भी और केंदर सरकार से तो मदद मिल रही है और भी जहां से भी हम लोगों को ऑक्सिजन मिल सके ऑक्सिजन के टैंकर मिल सके पूरे देश से दुनिया भर से हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कल देश के सभी मुख्यमंत्रियों को म में oxygen महया कराईए, oxygen tanker महया कराईए, कुछ एक राज्यों के साथ बातचीत भी शुरूर हुई है, जब भी कुछ concrete नतीजे आएंगे मैं आपको ज़रूर बताऊंगा, लेकिन बहुत जादा कठेन परिस्थिती है, इन कठेन परिस्थितियों के अंदर सब मिल के काम कर रहे है मैं उमीद करता हूँ कि यह जो इतनी बड़ी emergency create हो गई है, इससे हम लोगों को जल्द छुटकारा मिलेगा, बहुत बहुत शुक्रिया